हे गाइस देखो आज हम एक बहुत छोटे से स्टॉक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं जो लगभग थर्टी या फोर्टी रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है। सही है? अब इस कंपनी को बोल सकते हैं कि थोड़ी बहुत लॉटरी लग चुकी है, मतलब टू लैख सेवेंटी थाउजेंड का इसको जो है ऑर्डर मिला है डॉलर। सही है? तो टू लैख सेवेंटी थाउजेंड करोड़ का मतलब बोल सकते हैं इतना बड़ा इसको ऑर्डर मिला है, अप्रोक्सीमेटली हम बोले तो थ्री लैख के आसपास। अब ये कौन सी कंपनी है? तो एक क्लू दे देता हूँ मैं आपको, फार्मा है। अब फार्मा है तो आपको पता ही होगा कि कोविड की वजह से बहुत सारे Pharma कंपनी में आपको मतलब बहुत बड़ा मुनाफा देखने को मिल रहा, सही है, जितने भी हैं सारे। हालाँकि आज के डेट में केवल एक ही दिए, दो दिन में लगभग मैंने आपको थ्री बताया है फार्मा शेयर, और वो तीनों क्या आउट परफॉर्म करता जा रहा है, अगर आप देखना चाहते हो तो देख भी सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने साफ साफ बताया कि यहाँ देख सकते हैं बाजार में गिरावट हुआ तो केवल एक शेयर खरीदना छप्पर फाड़ के मुनाफा देगा। देखो मतलब कभी-कभी ना आपको थंबनेल भी समझ में आ ही जाता होगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। और लगभग नाइन आवर अगो सुबह, मतलब Market ओपन होने से ठीक आधे घंटे पहले, तीस मिनट पहले ये वीडियो अपलोड किया गया था। और ये देखो मेरा दूसरा चैनल है, देख सकते हैं हाई क्वालिटी स्टॉक, सही है। तो लगभग आपको इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करना, ये आपके ऊपर डिपेंड है, नहीं तो बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई सब्सक्राइब करने के लिए नहीं, आप केवल वीडियो देखो भाई, क्या उसमें आपको नॉलेज दिया गया, कहीं ये आपके हाथ से निकल तो नहीं गया, बस मैं आपको इतना बताना चाहता हूँ।
Thousand nine hundred four rupees के आसपास।
देख सकते हैं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, देखो ये जो स्टॉक है लगभग 3900 के आसपास आपको दिख रहा था, आस्ट्राजेनेका फार्मा।
थ्री थाउज़ेंड फोर हंड्रेड है, चलो सही है। अगर।
सुबह सुबह ही मैंने आपको बता दिया था भाई ये जो स्टॉक है आउट परफॉर्म करने वाला है, आपने तो देख ही लिया, छप्पर फाड़ के मुनाफा देगा, थंबनेल में आपको बताया गया था। बस था क्या भाई, रगड़ दिया ये स्टॉक ने। अगर आप देखना चाहते हो तो कंप्लीट वीडियो देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में ही लिंक आपको दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में आप जाके देख सकते हो। लाइक डिसलाइक करना, सब्सक्राइब करना, इससे कुछ नहीं फायदा होने वाला आपको, बस वीडियो देखो, अंदर क्या बताया गया है बस उतना ही जानो आप। तो वापस आ जाते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। हालाँकि डिस्क्रिप्शन में ऊपर में ही लिंक दिया गया, अगर आप चाहो तो जाके देख सकते हैं। और वहाँ पर और भी बहुत सारे ऐसे वीडियोस आप लोग आपको बना के दिए जा रहे हैं डेली, लगभग एक ही। देखो भाई वहाँ पर आपको केवल एक ही वीडियो बनाया जाता है, या तो दो दिन में या तो एक दिन में, लेकिन आपको इंपॉर्टेंट वीडियो बना के बताया जाता। यहाँ पर देखो तो आप टॉपिक पर वापस आते हैं कि लगभग थर्टी एट रुपीज़ का स्टॉक है, केवल थर्टी एट रुपीज़ का, और ये लगभग फाइव परसेंट के सर्किट में इसको लॉक कर दिया गया है। सोचो लॉक कर दिया गया है। अब जिस बंदे ने इसको खरीद के रखा होगा, आप सोच सकते हैं अगर फाइव परसेंट का मतलब एक सप्ते के अंदर आपको twenty two twenty five percent का रिटर्न देखने को मिल जाएगा और एक महीने के अंदर आपका पैसा जो है डबल होना शुरू हो जाएगा। ये इतनी बड़ी खबर है। और देखोगे तो पिछले पाँच दिनों से ये स्टॉक भाग रहा। आज के डेट में जब खबर आई तो ये स्टॉक में सर्किट लग गई, नहीं तो पहले से भी ये स्टॉक भाग ही रहा था। पिछले पाँच दिनों में इसने जो है एटीन परसेंट का रिटर्न दिया है और पिछले देखोगे तो एक महीने में तो इसने लगभग जो है सेवन परसेंट का रिटर्न दिया है। गिरावट गिरावट भी बहुत बड़ी आई थी। ये स्टॉक लगभग एटी रुपीज़ के आसपास गया था, एटी रुपीज़ के आसपास। उसके बाद ये स्टॉक में आपको धीरे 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 आपको गिरावट देखने को मिली। लेकिन अगर आप एक चीज़ नोटिस करोगे, ये कंसोलिडेशन पीरियड और ये कंसोलिडेशन पीरियड, ये क्या होता है, चार्ट। देखो कभी-कभी ना बंदे चार्ट देख के भी समझ जाते हैं कंपनी कैसा परफॉर्म कर सकता है। और ये दो चीज़ अगर आप देखोगे तो ये कंपनी का सेम है। यहाँ से या तो स्टॉक नीचे तो जाने का चांसेस नहीं है ज़्यादातर, ऊपर जाने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा है इस कंपनी का।
तो यहाँ पर देखेंगे तो आपको बताया जा रहा है Vaishali pharma share locked at upper circuit में आपको बताया जा रहा है on two lakh seventy thousand order, सही है, ये आपको बताया जा रहा। अगर नीचे जाओगे तो किस चीज़ के लिए आपको बताया जा रहा है, देखो ये पूरे फार्मा सेटअप के लिए काम कर रहा है। हालांकि देखो ये ऐसे बात नहीं कि आपको फार्मा, ये जो वैशाली फार्मा ये इसको आपको खरीदने के लिए बोला जा रहा है, केवल यहाँ पर आपको वो खबर बताई जा रही है जो मार्केट में दौड़ रही है। तो यहाँ पर देखोगे तो आपको पता चलेगा, यहाँ देख सकते हैं has received an order of worth two lakh seventy thousand करके। तो यहाँ पर एक एक चीज़ का नाम बताया गया, Afghanistan for the supply of A P I packaging of material, like यहाँ पर आपको बताया गया कैप्सूल, सही है, और ग्लास वाइल आपको बताया गया, रबर स्टॉपर आपको बताया गया, और उसके बाद देखो वो तो और एक चीज़ है फलियोपसिल है, और, और भी जो है वाटर फॉर इंजेक्शन के लिए ये स्पेसिफिक जो आपको मशीनरी है सेटअप सच एज टैबलेट, यहाँ पर मैन्युफैक्चर मशीन है, तो ये सारी चीज़ें जो है इसको सप्लाई करना है। ये यही खबर यहाँ पर आपको वैशाली फार्मा में आपको देखने को मिली है, सही है। लगभग 38.5 के आसपास ये स्टॉक देखने को मिला, one point eight zero four four nine percent के आसपास ये स्टॉक दौड़ा है। कहाँ पर? एनएससी में, एनएससी स्टॉक में, एनएससी में आपको ये स्टॉक केवल यही ख-, यही खबर यहाँ पर आई है जिसकी वजह से ये स्टॉक जो है अब 5% के रेडार में आ चुका है। मतलब डेली इसमें आपको फाइव परसेंट, फाइव परसेंट आपको तेज़ी देखने को मिल जाएगा, और हो सकता है कि जब काफ़ी ऊपर पहुंच जाए स्टॉक तब आपको बहुत कम लोगों को मौका मिलेगा बाय या फिर सेल करने के लिए। और इसी चीज़ में अब जैसे बहुत सारे लोग बोले कि नहीं भाई ये सही नहीं है, ये कंपनी ये वो ऐसे बहुत सारे, लेकिन यहाँ पर अगर देखो तो साफ साफ बताया गया there were pending buy order. देखो इतने सारे पेंडिंग बाय ऑर्डर थे 11,000 शेयर के आसपास, और विथ नो सेलर अवेलेबल, मतलब बेचने वाले कोई नहीं थे यहाँ पर, सही है, विथ नो सेलर अवेलेबल के साथ यहाँ पर, मतलब इससे ये पता चलता है कि आज के रेट में मतलब यहाँ पर जो बायर्स थे वो काफ़ी ज़्यादा हावी थे वैशाली फार्मा में, और ख़बर केवल यही देखने को मिली थी, यही खबर आपको देखने को मिली थी यहाँ पर, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये मटेरियल सप्लाई करेगा। अब अगर यहाँ पर देखोगे तो ये स्टॉक पहले से भी इसी रेंज में दौड़ता आ रहा। देखो ये लगभग 50 का जो रेंज होता है ना, 50 का ही रेंज में ये स्टॉक ज़्यादातर दौड़ता है, और जब नीचे आता है तो ये इसका ये देखो फर्स्ट टाइम जब ये स्टॉक लो मारा था थर्टी रुपीज़ का, सेकंड टाइम जब ये स्टॉक मारा था तो लगभग ट्वेंटी रुपीज़ का, फिर यहाँ पर देखिए ये थर्ड टाइम तो फिर यहाँ पर कितना का था तो ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का था, और फिर देखिए यहाँ पर लगभग थर्टी फोर रुपीज़ का, और अभी देखने को मिला थर्टी फोर रुपीज़ का। मतलब केवल थर्टी, थर्टी रुपीज़ अगर हम देखें तो ये थर्टी रुपीज़ के आसपास ही ज़्यादा दौड़ता है, थर्टी रुपीज़ के आसपास ही ये ज़्यादा स्टॉक दौड़ता है, सही है। तो ये एक इसका लेवल है, और यहाँ पर इसको ऑर्डर मिला तो हो सकता है कि यहाँ से ये ऊपर जाने की कोशिश करेगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ इन केस अगर इतना हाई चला जाता है सिक्सटी सेवेंटी के आसपास तो वहाँ खरीदना थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा, थोड़ा रिस्की हो जाएगा, क्योंकि लास्ट टाइम जिसने, जिसने, जितने लोगों ने भी यहाँ पर माल खरीदा था लगभग 35 के आसपास प्रॉफिट तो काफ़ी अच्छा हुआ था, लेकिन इसकी ये गया कहाँ तक था, लगभग 75 या 80 रुपीज़ तक गया था। उसके बाद इसमें काफ़ी बड़ा गिरावट देखने को मिला, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग डर के सारा माल बेच दिए थे। अब देखो मैं बताना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि लॉस हुआ लॉस हुआ, लेकिन लॉस कभी नहीं होता मार्केट में, लॉस मार्केट में कभी नहीं होता। लॉस उन्हीं को होता है जो बिना सोचे समझे देखे खरीद लेते हैं और जब स्टॉक गिरने लगता है तो फिर बेच देते हैं। ये चीज़ गलत होती है भाई। अब देखो, अगर आपको कंपनी का वैल्यूएशन और प्रोडक्ट अगर आपको अच्छा लगा तो कंपनी अगर 50 से अगर 60 परसेंट भी गिर जाती है तो टेंशन वाली बात नहीं है। अगर आप वॉरेन बफेट का देखोगे बर्कशायर हैथवे, तो उसमें भी लगभग कम से कम तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट तक का गिरावट देखने को मिल जाता था कभी कभी। बर्कशायर हैथवे जिसका शेयर का प्राइस वन करोड़ या टू करोड़ के आसपास देखने को मिला, सही है, तो उसमें भी लेकिन वॉरेन बफेट बोलते हैं कि वो स्टॉक आपको नहीं बेचना चाहिए वहाँ पर। और एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट में अगर आप देखोगे तो खरीदने वाले लोग तो हैं, बेचने वाले लोग तो ऐसे भी अवेलेबल यहाँ पर नहीं दिखने हैं, यहाँ देखते कोई भी बेचने वाले नहीं है। अब नीचे में देखोगे तो यहाँ पर जो डिलीवरी पैटर्न बताया गया है बिल्कुल यहाँ पर आपको नेगेटिव में भी आपको बताया जा रहा है। हो, हो सकता है कि कल के डेट में ये सही हो जाए, क्योंकि आज जो हुआ वो अभी है, इवनिंग तक हो सकता है वेबसाइट आपको अपडेट देते हुए नजर आ जाए। और ये फार्मा में अगर आप देखोगे तो यहाँ देख सकते हैं लगभग दस रुपये का इसका फेस वैल्यू आपको देखने को मिला। अगर लास्ट क्वार्टर में देखेंगे कंपनी इन्फॉर्मेशन में तो कैस, किस तरीके से प्रॉफिट देखने को मिला था, तो देखो सितंबर में आपको बताया जा रहा है थर्टी सितंबर 2020 में तो लगभग 77.07 के आसपास प्रॉफिट देखने को मिला था। फिर दिसंबर में अगर आप देखोगे तो देख सकते हैं लगभग काफ़ी अच्छा मुनाफा देखने को मिला था, डबल, डबल से भी ज़्यादा, सही है, वन फोर मतलब वन सिक्सटी से भी ज़्यादा देखने को मिला, मतलब डबल से भी ज़्यादा यहाँ पर आपको मुनाफा देखने को मिल गया था, नेट प्रॉफिट आपको बताया जा रहा है। तो कंपनी कभी-कभी कुछ ज़्यादा ही अच्छा खासा प्रॉफिट कर दिखाती है और कभी-कभी कुछ ज़्यादा ही आपको गिरावट देखने को मिल जाता है। तो कंपनी का प्रॉफिट आपके सामने है। और ये जो कंपनी है मार्केटिंग ऑफ फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट के लिए ज़्यादातर ये कंपनी जानी जाती है और उसी के लिए ये काम वगैरह भी करती है। अगर आजकल के डेट में अगर आप देखोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा उनको प्रॉफिट हो रहा है जो छोटे-छोटे फार्मा वाले कंपनी है या फिर लेबोरेटरीज़ वाले हैं, ये दो चीज़ों को ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिला। आज के डेट में आप देख सकते हो एस्ट्राजेनेका में लगभग आपको फिफ्टीन परसेंट का तेज़ी देखने को मिला, काफ़ी अच्छा आउट परफॉर्म किया। और भी अगर देखो सुबह सुबह मैंने आपको बताया था कैडिला हेल्थ केयर बताया था और, और एक बताया था, सही है, कैडिला हेल्थ केयर के साथ और एक बताया था, वो भी काफ़ी अच्छा आपको आउट परफॉर्म करते हुए दिखाई दिया, सिक्स टू सेवन परसेंट तो मिनिमम ये सारे स्टॉक भागते हैं। तो अभी कोविड के टाइम फार्मा सेक्टर पे ध्यान दो, और जब ये कोविड धीरे धीरे खत्म होने लगेगा तो बस केमिकल शेयर पर ध्यान देना स्टार्ट कर दो। केमिकल के बाद नेक्स्ट जो होगा वहाँ पर आप IT पे जा सकते हो, ऑटो पे जा सकते हो, बैंकिंग के पर जा सकते हो, लेकिन फर्स्ट फार्मा सेकेंड केमिकल पे ही अभी नज़र रख सकते हो। बाकी आप देख लो भाई, आपको खरीदने बेचने के लिए नहीं बताया जा रहा, आप अपने हिसाब से देखो क्या आपको सही और क्या आपको गलत लग रहा है। अब यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर देखेंगे ये फार्मा तो लगभग ट्वेंटी परसेंट का लैब है जो ट्वेंटी परसेंट का, मोरपेन लैब है इसमें भी आपको ट्वेंटी परसेंट का, तो, तो ये छोटे छोटे वाले स्टॉक हैं जो eighty rupees, sixty rupees, fifty rupees का है, सही है। तो ये छोटे स्टॉक हैं लेकिन रिस्क भी बड़ा है भाई, तभी आपको प्रॉफिट बड़ा देखने को मिला। देखो भाई ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट के लिए अगर आप लार्ज कैप खरीदते हो, मान लीजिए कि निफ्टी फिफ्टी वाले स्टॉक खरीदते हो, तो हो सकता है कि ट्वेंटी परसेंट के लिए आपको सिक्स मंथ वेट करना पड़ेगा, या हो सकता है एक साल भी आपको वेट करना पड़े, लेकिन ऐसे ऐसे कंपनी आपको एक एक दिन में प्रॉफिट निकाल के देते हैं ना, तो ये काफ़ी बड़े रिस्की भी होते हैं।
बाकी आप अपने हिसाब से देख सकते हो। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो। देख सकते हो नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज आपके देखने को मिला। देखो मेरे हिसाब से आपको डीमेट अकाउंट वहाँ ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सेफ्टी वगैरह देखने को मिले, जैसे एंजल हो गया, कोटक हो गया, यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ होता है। अगर आप किसी अनजान जगह पर डीमेट अकाउंट ओपन करते हो तो हो सकता है कि कार्वी ब्रोकरेज जैसे लोग आपका पैसा और डीमेट अकाउंट दोनों लेके भाग जाएँ, इसलिए अच्छे जगह पर डीमेट अकाउंट ओपन करना है। एंजल में देखोगे तो N S C, B S C, mutual fund सभी कुछ खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। हम्म? और यहाँ जो चार्जेस वगैरह है, डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। इनके पास एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना नहीं खरीदना है, बेचना है नहीं बेचना है, intraday, future option, short term, long term, ये सब आपको बताते हैं, ये एंजल वाले आपको बताते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना शुरू कर सकते हैं।